Good evening friends and welcome to my channel. अभी हम देखेंगे मार्केट में किस तरह के सेंटीमेंट बन रहे हैं। जो मैंने मॉर्निंग में आपके लिए रेंज दिया था, आपने अगर देखा होगा उसी रेंज में मार्केट घूमता रहा है। तो ऐसा कुछ नहीं होता है कि वो रेंज क्यों बन रही है, जस्ट एक प्राइस सेक्शन होता है। प्राइस सेक्शन पे अगर आप टाइम देंगे, समझेंगे तो आप डेफिनेटली आप भी उसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं। साथ में यहाँ से अगर आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन दबाते हैं तो आपको मॉर्निंग और इवनिंग दोनों टाइप पे एनालिसिस, साथ में वीकली सेंटीमेंट्स, ये सारी चीज़ें आपको मिलती रहती है। अब टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने ऑलरेडी दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, यहाँ आपको टाइम टाइम पे पोस्ट मिलते रहते हैं, इसका आप यहाँ से मुझसे जुड़ सकते हैं। अब फ्रेंड्स, हम करंट मार्केट जो सिचुएशन बनी हुई है, हम इसमें अगर देखने की कोशिश करते हैं तो सबसे पहले जो मॉर्निंग की हमारी एनालिसिस थी, अगर उसको आप देखते हैं तो मार्केट यहाँ कहीं खड़ा हुआ था आवरली टाइम फ्रेम में, और उसके बाद में अगर ये मार्केट नीचे निकलता तो जो मैंने आपके लिए बोला था कि मार्केट का जो रेंज रहने वाला है सिक्सटी सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड का लेवल रहेगा मैक्सिमम, और उसके बाद में अगर ऊपर निकलता है, ऊपर की तरफ जो इसका सेंटीमेंट्स बन रहे थे वो था फर्स्ट इसका रेजिस्टेंस 67,600 से लेके फिर 68,000, ये इसके रेंज बन रहे थे। हम देख रहे हैं मार्केट की ओपनिंग होती है डाउन साइड में, फिर यहाँ बेस क्रिएट करता है लगभग 66,800 पे। अब इस बेस को आप देखने की कोशिश करते हैं तो कैंडल लगातार दो तीन कैंडल बनी, उसके बाद में जब ब्रेकआउट करता है ऊपर की तरफ, साथ में फर्स्ट आवर का जो मूव रहता है उसको भी इसने अपसाइड के लिए निकाला, तो आप यहाँ से देख सकते हैं धीरे धीरे करके ऊपर गया, जो भी गया दो चार सौ पॉइंट, लेकिन ऊपर की तरफ गया। उसके बाद में भी करंट सिचुएशन जो बनी, मार्केट ने यहाँ से एक रिस्पेक्ट किया और उसके बाद में डाउन ट्रेंड बना। डाउन ट्रेंड के लिए अगर आप देखते हैं कि जो करंट कैंडल अभी चल रही है लगभग 400 पॉइंट का इसने मोमेंटम किया है, अप एंड डाउन की अगर आप बात करते हैं तो। और उसके बाद में मार्केट धीरे धीरे करके अभी इस रेंज में बना हुआ है। फर्दर इसके लिए अगर ये थोड़ा और नीचे निकलता है तो 66,800 का लेवल इसके लिए फर्स्ट सपोर्ट निकल के आ रहा है, जहां पे इसने मार्केट ने काफ़ी टाइम बिताया। उसके बाद में 400 पॉइंट सडनली नीचे आता है, अगर इसको आठ, आठ सौ को ब्रेक करता है तो 66,400 को ये रिस्पेक्ट करने के लिए आएगा। इनकेस इसके भी नीचे निकलता है तो फिर ये जाएगा 66,000 के लेवल पे। तो आपको यहाँ इसको देखना है और उसके बाद ही फर्दर मूव के लिए प्लानिंग करनी है। अब फोर आवर सेटअप में अगर हम देखते हैं फ्रेंड्स, तो फोर आवर सेटअप में हमें क्या होता है, एक जो हमने अभी तक देखा उसको कंफर्मेशन मिलती है। तो कंफर्मेशन के लिए हमें एक स्टेप ऊपर जाना होता है और ऊपर जाने पे अगर आप देखते हैं फर्स्ट आवर की कैंडल, उसके बाद सेकंड जो फोर आवर है उसका ट्रेडिंग, अभी नेक्स्ट उसके बाद मार्केट नीचे आ रहा है। और ये जो लेवल बना था, बॉडी इसकी बनी थी, अगर आप देखेंगे लगभग इसी के आसपास मार्केट आया है, उसके बाद में नीचे निकल गया। करंट कैंडल का अगर हाई आप देखते हैं तो इसने बनाया है लगभग 67,870 का और लो इसने लगभग 140 के राउंड में बना दिया है अभी तक। तो वो अप एंड डाउन मार्केट कर रहा है और ओवरऑल इस सिंगल कैंडल का मोमेंटम देखते हैं तो 500 पॉइंट का मूवमेंट ज़बरदस्त है और इस वजह से इसमें काफ़ी लोग ट्रेडिंग भी करते हैं और जो बिना किसी प्लानिंग की करते हैं जस्ट होप में, तो उनको लॉस भी होता है। तो हमें लॉस से बचना है, सबसे पहले प्राइस एक्शन सीखना होगा। अब फोर आवर में अगर प्राइस एक्शन देखने की कोशिश करते हैं तो धीरे धीरे अगर ट्रेंड आप बनाने की कोशिश करेंगे, अगर इसको नीचे से नीचे को मिलाने की कोशिश करते हैं तो लगभग 800 पे थोड़ा सा रिस्पेक्ट कर सकता है। अगर 800 के नीचे निकलता है तो फिर 400 का लेवल आपको यहाँ पे दिखाई देगा धीरे धीरे करके। और ओवरऑल जो अगर इस कैंडल के आसपास एक कैंडल चार घंटे की जो कैंडल बन रही है बन जाती है तो इसका मतलब है कि निगेटिव मार्केट थोड़ा इंगल्फ कर लेगा, वो भी निगेटिव इंगल्फिंग होगी तो यहाँ बेयरिश एक्टिवेट हो जाएंगे और फिर चार पाँच सौ पॉइंट के लिए डाउन ट्रेंड भी ला सकते हैं। लेकिन जो भी होगा इस कैंडल के क्लोजिंग के बाद होगा, जो कि 800 के आसपास है। अब इसके बाद फर्दर एक स्टेप हम और ऊपर चलते हैं तो जो हमारा डेली टाइम फ्रेम होता है उसमें अगर देखने की कोशिश करें तो मैंने आपको मॉर्निंग में बोला था मार्केट के लिए अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग होने के चांसेस नहीं दिखाई पड़ रहे हैं। तो उस बेस से अगर आप देखते हैं अप एंड डाउन, ये तो थोड़ा स्पिनिंग टाइप की कैंडल बनी है जिसको हम डॉजी भी बोलते हैं, और ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इसमें ये हो गया है कि ये क्लोजिंग इसकी नीचे हो गई है कैंडल से। तो अभी इसमें फर्दर मूव कैसा रहेगा ये इसके क्लोजिंग बेसिस पे ही हम डिफाइन कर सकते हैं, जो कि हम कल की मॉर्निंग की जो एनालिसिस करेंगे उसमें इसमें क्लियर कट हमें इंडिकेशन समझ में आएगा। तो ओवरऑल अभी जो रेंज निकल के आ रही है फ्रेंड्स, अगर आप देखेंगे 800 के लेवल को ब्रेक करता है तो यहाँ भी ये 400 का लेवल, फिर 66,000 नीचे के लिए। अगर ये फर्दर ऊपर निकलने की कोशिश करता है तो 67,600, फिर 68,000, ये इसके लिए जनरली रेंज रहने वाली है। लेकिन मार्केट अभी है अप एंड डाउन कर रहा है। अगर क्लोजिंग इसकी इस कैंडल के नीचे होती है तो कल हो सकता है थोड़ा सा मार्केट बेयरिश हो जाए डाउन साइड के लिए, लेकिन इसकी एनालिसिस हम क्लोजिंग बेसिस पे ही करेंगे क्योंकि मार्केट है अप एंड डाउन करता रहता है, बस हमें अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करना होता है। अभी करंट सिचुएशन जो मैंने आपको बताई है आप उसी बेस से ट्रेडिंग करिए और प्लानिंग करिए, क्योंकि मार्केट है इसमें हमें होप में नहीं जाना होता है। जो भी हमें ट्रेडिंग में मिलता रहे हमें थोड़ा थोड़ा करके प्रॉफिट अर्न करते रहना चाहिए। जैसे आप देखते हैं छः से सात की कैंडल, सात से आठ की कैंडल भी करंट चल रही है, इसका फॉलोअप नीचे की तरफ आया तो हम थोड़ा बहुत यहाँ प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। 400 पॉइंट का मोमेंटम हो गया, इसका मतलब हम थोड़ा सा प्रॉफिट ले सकते हैं। लगभग एक परसेंट के आसपास अगर ऊपर से देखते हैं तो इसने करेक्शन किया है, जो हमारा लगभग सात सौ आठ सौ सात से आठ हज़ार का पॉइंट रहता है, उसके बीच में मार्केट का मूव अगर आप देखते हैं तो ये 200 पॉइंट यहाँ पे हो गया 400 पॉइंट लगभग यहाँ हो गया, लगभग 600-700 पॉइंट का मोमेंटम इसने किया है। तो ऐसे मूव के लिए आपको मेरे चैनल को लाइक करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। जो मैंने आपको रेंज दिया है वो देखिए, मार्केट उसके आसपास आएगा, कुछ ना कुछ कैंडलस्टिक फॉर्मेशन जरूर करेगा। Thank you friends.